Namaskar Dosto, स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में हम लोग जो दो वेबसाइट से सबसे ज्यादा शॉपिंग करते हैं, एक है अमेजन और दूसरा है flipkart। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि flipkart एप्लीकेशन से अगर आप कोई भी प्रोडक्ट परचेस करने जाओ, वैसे तो आप अपने cash on delivery, debit credit card, UPI या मोबाइल पेमेंट वॉलेट से पे करके कोई भी प्रोडक्ट खरीद पाओगे, पर flipkart में आपको एक मिल जाता है ईएमआई का ऑप्शन। तो ईएमआई में अगर आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो तो कैसे आप खरीद पाओगे, और ये सेम चीज अमेजन या किसी दूसरे वेबसाइट में ही लागू है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे और एक एग्जाम्पल के तौर में देख लेंगे कि flipkart, अमेजन या कोई भी वेबसाइट से जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदोगे और उसका पेमेंट अगर आप ईएमआई से करना चाहते हो तो कैसे आप अपना क्रेडिट कार्ड का, बैंक का ऑफर यूज करके कर पाओगे, इसका सारा प्रोसीड्योर क्या है और ईएमआई में आपको क्या-क्या इंटरेस्ट और ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप no cost EMI option choose करते हो तो वहां पे क्या डिफरेंसेस है, आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन दबाना मत भूलिएगा ताकि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कौस्तव, आप देख रहे हो Techie Bon. So let's start. तो दोस्तों, मैं एग्जाम्पल की तौर से आज की वीडियो में दिखाऊंगा flipkart एप्लीकेशन में, पर आप अगर अमेजन या कोई भी एप्लीकेशन या वेबसाइट में जाओ तो प्रोसेस वही सेम है, इंटरफेस में थोड़ा बहुत चेंजेस है। तो आज की इस वीडियो में flipkart से एक एग्जांपल के तौर से हम लोग एक प्रोडक्ट देख लेंगे और उस प्रोडक्ट को परचेस करने का पूरा प्रोसीड्योर और फाइनली जब भी आप पेमेंट करने जाओ तो आप अगर ईएमआई ऑप्शन चूज करते हो तो ईएमआई में आपको कौन-कौन सा बैंक का या क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको flipkart का पे लेटर का ईएमआई भी ऑप्शन मिल रहा है और अगर आप no cost EMI option choose करते हो जहां पे आपको कोई एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देना नहीं पड़ता है तो वो ऑप्शन चूज करके कैसे आप No Cost EMI से भी पेमेंट कर पाओगे, आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। और ये भी जान लेंगे कोई अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट खरीदने जाओ तो वहां पे अपना पुराना फोन या पुराना इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट आप एक्सचेंज कैसे कर पाओगे, उसका प्रोसीड्योर भी आज की इस वीडियो में हम लोग देख लेंगे। तो नेक्स्ट हम चले जाएंगे मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर, तो देखिए।
तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मेरे मोबाइल के मेन स्क्रीन पर। आप देख सकते हो flipkart एप्लीकेशन का आइकॉन, जल्दी से क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने flipkart एप्लीकेशन का डाउनलोड, इंस्टॉलेशन और लॉगिन अकाउंट बनाना नहीं दिखाया क्योंकि इसके बारे में ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको एक ट्यूटोरियल वीडियो मिल जाएगा, आप जाके वो चेक कर पाओगे। तो flipkart एप्लीकेशन ओपन होते ही ऊपर सर्च बार से या यहाँ पे बहुत सारे कैटेगरी से आप कोई भी प्रोडक्ट चूज़ कर सकते हो। तो फॉर एन एग्जांपल मैंने ये प्रोडक्ट चूज़ कर लिया, तो आप देख सकते हो मैंने Realme 9 ये मोबाइल फ़ोन चूज़ कर लिया एज ए एग्जांपल आपको दिखाने के लिए। आप यहाँ से कोई भी प्रोडक्ट चूज़ कर पाओगे। तो ऊपर आप देखोगे प्रोडक्ट का सारा पिक्चर, इसको शेयर करने का ऑप्शन, ऐड टू फेवरेट करने का ऑप्शन, नीचे आपको मिल जाएगा इस प्रोडक्ट को व्यू इन 360 में देखने का ऑप्शन। तो इस ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो इसी प्रोडक्ट का एक नया इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा और प्रोडक्ट के पिक्चर के ऊपर क्लिक करके आप किसी भी तरफ 360 डिग्री रोटेशन करके प्रोडक्ट को हर एंगल से देख पाओगे। अभी नीचे आप देखोगे प्रोडक्ट का और भी सारे कलर वेरिएंट या यहाँ पे मोबाइल फ़ोन है तो रैम का वेरिएंट आप चेक कर पाओगे। अलग अलग कलर का या रैम वेरिएंट का, स्टोरेज का आप प्रोडक्ट यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। नीचे आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट का सारा डिटेल्स, इसका total number of ratings, average ratings. उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आप आ जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये फ्लिपकार्ट प्लस एश्योर्ड प्रोडक्ट है। इसका एमआरपी क्या है, आपको यहाँ पे कितना परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है, फाइनल आपको कितना पे करना पड़ रहा है। उसके बाद आपको मिल जाएगा इस प्रोडक्ट को अगर आप वन टाइम पेमेंट ना करके ईएमआई में लेना चाहते हो तो मिनिमम कितना रुपीस पर मंथ से ईएमआई स्टार्ट होता है। और उसके बाजू में व्यू प्लान ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो कौन से बैंक का ईएमआई का क्या क्या फैसिलिटीज़ है उसका सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। तो फॉर एन एग्जांपल आप देख सकते हो एक्सिस बैंक का ईएमआई स्टार्ट होता है seven thirty five rupees per month से इस प्रोडक्ट के लिए। तो एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड का ईएमआई क्या क्या प्लान है, बाएं तरफ आप देखोगे मंथली इंस्टॉलमेंट आपको कितना पड़ता है, कितना ड्यूरेशन के लिए आप ईएमआई लेना चाहते हो उसका सारा डिटेल्स, और हर प्लान में आपको कितना इंटरेस्ट पड़ता है और टोटल प्राइस उसका क्या पड़ जाता है, आखिर में उसका टोटल कॉस्ट भी आप चेक कर पाओगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ड्यूरेशन जितना बढ़ेगा आपका इंस्टॉलमेंट कम होगा पर इंटरेस्ट ज़्यादा होगा और टोटल कॉस्ट भी ज़्यादा होगा। उसके बाद आप देखोगे फ्लिपकार्ट का पे लेटर एक्टिवेट करके यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा ईएमआई का ऑप्शन। फ्लिपकार्ट पे लेटर आप कैसे एक्टिवेट कर पाओगे, उसका बिल कैसे पेमेंट कर पाओगे, इसके बारे में भी मेरा अलग सा एक डेडिकेटेड ट्यूटोरियल वीडियो है, वो आप मेरे चैनल पे जाके चेक कर पाओगे। तो अगर आप फ्लिपकार्ट पे लेटर का ईएमआई लेना चाहते हो तो यहाँ पर भी आप देखोगे इंस्टॉलमेंट क्या क्या है, ड्यूरेशन कौन कौन सा आप ले सकते हो और इंटरेस्ट चार्जेस कितना पड़ेगा। यहाँ पे आप देखोगे बैंक से ज़्यादा फ्लिपकार्ट का पे लेटर का इंटरेस्ट चार्ज पड़ता है और ये फिक्स्ड इंटरेस्ट चार्ज होता है। बैंक में जैसे ड्यूरेशन बढ़ने से इंटरेस्ट बढ़ता है, पर यहाँ पे आप तीन महीने का लो या बारह महीने का लो, आपको इंटरेस्ट एक फिक्स्ड रेट पे देना पड़ता है और ये बैंक से काफ़ी ज़्यादा है और टोटल कॉस्ट आप दाहिने तरफ चेक कर पाओगे। अभी आ जाते हैं प्रोसेसिंग फी के बारे में। जब भी आप ईएमआई से कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हो, आपका टोटल अमाउंट ईएमआई में कन्वर्ट करने के लिए बैंक आपसे एक प्रोसेसिंग फ़ी चार्ज करता है जो प्रोडक्ट के टोटल अमाउंट का वन परसेंट होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे फ्लिपकार्ट पे लेटर में भी आप प्रोसेसिंग फ़ी ऑफ वन परसेंट और one ninety nine whichever is lower. तो यहाँ पे पंद्रह हज़ार का प्रोडक्ट है, इसका वन परसेंट मतलब एक सौ पचास रुपये या 199 जो कम होगा। तो यहाँ पे आपको लग जाता है एक सौ पचास रुपये। नीचे आपको मिल जाएगा और भी सारे बैंक ऑफर या क्रेडिट कार्ड से ईएमआई का ऑप्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Flipkart Axis bank, SBI, HDFC bank, ICICI bank, American Express, AU bank, BOB, bank of Baroda, Citi bank, HSBC bank, IDFC bank, IndusInd bank, J&K bank, Kotak Mahindra bank, one card का credit card, RBL bank, Standard Chartered bank और येस बैंक का क्रेडिट कार्ड ऑप्शन से आप ईएमआई यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो हर बैंक का ऑफर और क्रेडिट कार्ड में कितना ड्यूरेशन है, कितना इंस्टॉलमेंट है, कितना इंटरेस्ट रेट है और टोटल कॉस्ट क्या है, वो अलग अलग बैंक का आप चेक करके कंपेयर करके आपके पास जो क्रेडिट कार्ड हो या जिस बैंक से आप यहाँ पे ईएमआई पे लेना चाहते हो और जिसमें कम हो आपके मुताबिक वो आप चूज़ कर पाओगे। नीचे आपको मिल जाएगा टर्म्स एंड कंडीशन, जिसको आप डिटेल्स में पढ़ पाओगे। अभी आप देखोगे इस प्रोडक्ट में फ्री डिलीवरी है कि नहीं, सिक्योर पैकेजिंग फीस, इसका service centre replacement policy, cash on delivery available है कि नहीं, इसमें क्या क्या ऑफर है, कितना लो प्राइस में आप इसको पा सकते हो, और भी अदर ऑफर्स और कूपन, और जो आप मिनिमम लो वैल्यू में पा सकते हो उसमें क्या ऑफर है। जैसे इस प्रोडक्ट के लिए 10% इंस्टेंट डिस्काउंट है on Axis bank credit card. All offers and coupon option पे आप जाओगे तो इस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए अदर क्या क्या बैंक ऑफर है, स्पेशल प्राइस ऑफर क्या है, पार्टनर ऑफर क्या है, वो आप डिटेल्स में चेक कर पाओगे और यहाँ पे उस मुताबिक अप्लाई कर पाओगे। अगर आप अपने पुराने फ़ोन से इस फ़ोन को खरीदने के टाइम उसको एक्सचेंज करना चाहते हो तो आप जिस फ़ोन से flipkart का एप्लीकेशन लॉगिन किए हो उसी फ़ोन को अगर बेचना चाहते हो तो ऑटोमेटिक उस फ़ोन का डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा और उस फ़ोन को बेचने के लिए बेस्ट वैल्यू क्या होगा, फ़ोन का मॉडल क्या है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा फ़ोन मॉडल चेंज करने का या इसी मॉडल का चेक प्राइस करके चेक करने का ऑप्शन, इसका मोस्ट वैल्यूएबल प्राइस, और शो मोर ऑप्शन पे क्लिक करके कैसे ये कर पाओगे उसका भी एक डिटेल्स दिया हुआ है। तो जब भी आप चेक प्राइस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन का मॉडल का नेम आ जाएगा जिस फ़ोन पे आप अभी flipkart एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो। नीचे आपको दे देना है I M E I number. यहाँ पे find my I M E I number पे क्लिक करके आप उसी फ़ोन का I M E number automatic generate कर सकते हो, या आप अगर किसी दूसरे फ़ोन को बेचना चाहते हो तो उसके लिए नीचे आपको उस फ़ोन का I M E I number type कर देना है। तो अगर आप उस फ़ोन से star hash zero six hash करके कॉल बटन पे क्लिक करते हो तो आपके मोबाइल पे मेन स्क्रीन पर I M E I number flash हो जाएगा, उसको आप यहाँ पे डाल दोगे और फिर नीचे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दोगे तो उस फ़ोन का कैसा कंडीशन है वो आप यहाँ से चेक कर पाओगे। तो जैसा कंडीशन है वो नीचे लिस्ट से आपको सिलेक्ट कर लेना है।
जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे फ्लॉलेस या माइनर स्क्रीन डैमेज और phone deshaped, minor body damage, both screen and body damage, जो जैसा कंडीशन हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर पाओगे। कैसे कैसे डैमेज का क्या क्या सिलेक्ट करना है वो ऊपर स्क्रॉल करके आप पिक्चर से भी चेक कर पाओगे। और फिर सिलेक्ट करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो आपके फ़ोन के कंडीशन मुताबिक आप कितना यहाँ पे वैल्यू पा सकते हो ओल्ड फ़ोन को एक्सचेंज करके, उसका कैलकुलेशन यहाँ पे आपको आ जाएगा। कैसे ये एक्सचेंज काम करता है उसका भी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एवरेज इस फ़ोन का कितना प्राइस मिलता है और आपको कितना प्राइस मिल रहा है और मैक्सिमम पीपल कितने प्राइस में इसको एवरेज एक प्राइस में बेचता है उसका भी सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नीचे आप देख पाओगे इस प्रोसीड्योर का भी पूरा ट्यूटोरियल यहाँ पे दिया हुआ है। नीचे आपको I agree पे टिक कर देना है और कंफर्म एक्सचेंज ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो आपके फ़ोन का एक्सचेंज वैल्यू आप जान पाओगे। और भी नीचे आप देखोगे जो प्रोडक्ट आप खरीद रहे हो उसमें क्या-क्या फ्री ऑफरिंग दिया हुआ है। जैसे इस फ़ोन को खरीदने के साथ साथ आपको डिस्कवरी प्लस का 25% एनुअल सब्सक्रिप्शन में ऑफ मिलता है। कुकू एफएम का 1 मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन भी इसके साथ मिलता है। आपको मिल जाता है यहाँ से परचेस करने पर 100 सुपर कॉइन्स। नीचे आप दे दोगे अपना डिलीवरी एड्रेस, या पहले से आपका डिलीवरी एड्रेस अगर flipkart एप्लीकेशन में सेव है तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। अभी आप ऑर्डर करोगे तो कब तक आपके पास ये डिलीवरी होगा, नीचे उसका डिलीवरी फीस, डिलीवरी डेट, उसका सारा डिटेल्स आ जाएगा। और अगर आप एक्सचेंज करते हो तो एमआरपी के ऊपर डिस्काउंट प्राइस घटा के फाइनल प्राइस के ऊपर भी आपका एक्सचेंज वैल्यू डिडक्ट होके फाइनल आपको कितना अमाउंट पे करना पड़ेगा उसका भी कैलकुलेशन नीचे आ जाएगा। इस प्रोडक्ट के साथ और भी क्या-क्या प्रोडक्ट आप खरीद सकते हो उसका भी एक सजेशन आ जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको फ़ोन को प्रोटेक्ट करने के लिए मिल जाता है कंप्लीट मोबाइल प्रोटेक्शन, इसका सब्सक्रिप्शन प्लान क्या है, कितना चार्जेस है, एमआरपी क्या है, डिस्काउंट देके फाइनल आपको कितना पे करना पड़ रहा है, इससे आपका कितना सेव होता है, उसका सारा डिटेल्स आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। उसी तरीके से स्क्रीन डैमेज प्रोटेक्शन का भी सारा डिटेल्स आप चेक कर पाओगे अगर आप अलग से इसके साथ परचेस करना चाहते हो। और फोन के कंपनी की तरफ से भी केयर स्क्रीन प्रोटेक्शन प्लान भी आप चेक कर पाओगे, तो यहाँ पे भी आप एड ऑन सर्विस ले सकते हो। ऊपर आपको मिल जाएगा इस प्रोडक्ट को खरीदने के वक्त इस प्रोडक्ट के बारे में और भी जानकारी के लिए चैट का ऑप्शन, तो चैट का कस्टमर सपोर्ट यूज़ करके भी आप इस प्रोडक्ट के बारे में और भी डिटेल्स में जानकारी हासिल कर सकते हो। उसके बाद आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन, तो इस प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशन में हाईलाइटेड क्या-क्या फीचर्स है वो आप चेक कर पाओगे, जैसे RAM, ROM, processor, rear camera, front camera, display, battery का सारा स्पेसिफिकेशन डिटेल्स। आप और भी डिटेल्स चेक करना चाहते हो तो अदर डिटेल्स ऑप्शन पे जाके भी आप इस प्रोडक्ट का और भी सारा स्पेसिफिकेशन डिटेल्स चेक कर पाओगे। उसके बाद आपको मिल जाएगा व्यू सिमिलर प्रोडक्ट देखने का और, और भी प्रोडक्ट से कंपेयर करने का ऑप्शन। प्रोडक्ट में फीचर का हाईलाइट भी आप यहाँ से चेक कर पाओगे। तो नीचे आप स्क्रॉल करते आ जाओगे तो इस प्रोडक्ट का और भी हाईलाइटेड फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। और लास्ट पे आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट का ऑल डिटेल्स का ऑप्शन, इसका रेटिंग रिव्यू का ऑप्शन। तो कौन-कौन से कैटेगरी में कितना रेटिंग और रिव्यू मिला है वो आप चेक कर पाओगे। यहाँ पे आप खुद भी रेट कर पाओगे। कस्टमर का प्रोडक्ट का रिव्यू, रेटिंग्स और कस्टमर द्वारा यहाँ पे पोस्ट किया गया पिक्चर भी आप चेक कर पाओगे। लास्ट पे आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट रिलेटेड कुछ क्वेश्चन एंड आंसर। उसके बाद आपको मिल जाएगा सिमिलर कुछ प्रोडक्ट का ऑप्शन और उसका स्पेसिफिकेशन कंपेयर करने का ऑप्शन। नेक्स्ट आप देख पाओगे इसका सोल्ड बाय रिटेलर का सारा डिटेल्स और flipkart की तरफ से कुछ प्रोटेक्शन रिलेटेड प्रोडक्ट जो आप एड ऑन की तरह यहाँ पे ऐड कर पाओगे, परचेस कर पाओगे और यूज कर पाओगे। उसके बाद मिल जाएगा इस प्रोडक्ट के साथ बाय टुगेदर और भी कुछ प्रोडक्ट को खरीदने के लिए सजेशन। और लास्ट पे आपको मिल जाएगा इस प्रोडक्ट रिलेटेड कुछ सिमिलर प्रोडक्ट उसी ब्रांड का उसका ऑप्शन, उसका भी प्रोडक्ट रिलेटेड सजेशन आप चेक कर पाओगे। सिमिलर प्रोडक्ट में और भी सारे डिस्काउंटेड प्रोडक्ट का भी ऑप्शन आप चेक कर पाओगे। और लास्ट पे आप देखोगे इस प्रोडक्ट के साथ साथ में खरीदने के लिए बॉट टुगेदर कुछ प्रोडक्ट का भी सजेशन। अभी इस प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए आपको ऐड टू कार्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है या बाय now option पे भी क्लिक कर सकते हो। तो ये प्रोडक्ट आपके कार्ट पे ऐड होने से पहले यहाँ पर और एक बार कुछ सजेस्टिव प्रोडक्ट का ऑप्शन दिखाएगा, कुछ एड ऑन प्रोडक्ट का भी ऑप्शन दिखाएगा मोबाइल के प्रोटेक्शन के लिए। तो उसका भी सारा डिटेल्स आप नीचे स्क्रॉल करके चेक कर पाओगे और एड ऑन कर पाओगे अगर आप परचेस करना चाहते हो या सब्सक्राइब करना चाहते हो। और फिर नीचे आपको गो टू कार्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो ये प्रोडक्ट आपके कार्ट पे ऐड हो जाएगा और आप आ जाओगे flipkart के कार्ट ऑप्शन पे। ऊपर आप दे दोगे अपना डिलीवरी एड्रेस, नीचे प्रोडक्ट का सारा डिटेल्स आप चेक कर पाओगे। आप अगर पुराना फ़ोन बेचना चाहते हो या एक्सचेंज करना चाहते हो उसका भी डिटेल्स इसके साथ ही नीचे आ जाएगा। पर पुराना प्रोडक्ट आपको एक्सचेंज के लिए जो पिकअप चार्जेस है वो हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा लगेगा। इसके साथ आपका जो सब्सक्रिप्शन मिलता है एक्स्ट्रा ऑफर और बेनिफिट उसका भी डिटेल्स यहाँ पे ऐड हो जाएगा। नीचे आपको मिल जाएगा फिर से कुछ सजेस्टेड कंप्लीट मोबाइल प्रोटेक्शन के लिए कुछ एड ऑन सब्सक्रिप्शन या प्रोडक्ट्स। और लास्ट पे आप देख पाओगे प्राइस डिटेल्स। तो यहाँ पे टोटल एमआरपी क्या है, आपको कितना डिस्काउंट मिल रहा है, डिलीवरी चार्जेस क्या है, अगर कोई सिक्योर्ड पैकेजिंग फीस रहा तो उसका भी डिटेल्स और टोटल पेएबल अमाउंट। और अगर आप अपना पुराना फ़ोन एक्सचेंज करना चाहते हो तो वहाँ पे एक्सचेंज वैल्यू आपको कितना मिलता है वो आपका टोटल से डिडक्ट हो जाएगा। पर पुराना प्रोडक्ट को एक्सचेंज करने के लिए पिकअप चार्जेस आपको एक्स्ट्रा हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा। तो यहाँ पे वो कैलकुलेशन के बाद आप फाइनल देख पाओगे आपका टोटल पेएबल अमाउंट। अभी आपको दाहिने तरफ नीचे प्लेस ऑर्डर ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट स्टेप पे आ जाओगे आप। तो यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हो आपका डिलीवरी एड्रेस, नीचे आपको एक मिल जाएगा flipkart फाउंडेशन में डोनेशन का ऑप्शन और उसके बाद आपका प्रोडक्ट का सारा डिटेल्स।
नीचे वही सिमिलर इसके साथ में सब्सक्रिप्शन ऑफर्स का जो प्रोडक्ट है, एड ऑन का प्रोडक्ट है, उसका डिटेल्स फिर से चला आएगा। और लास्ट पे आप देख पाओगे फाइनली आपका प्राइस डिटेल्स का ब्रेकअप और फिर आपको दाहिने तरफ नीचे कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो कुछ कुछ प्रोडक्ट में ओपन बॉक्स डिलीवरी का सर्विस भी रहता है, जो डिलीवरी के टाइम प्रोडक्ट आपको हैंडओवर करने के टाइम बॉक्स ओपन करके चेक करके तभी डिलीवरी होगा। ये सर्विस जिस जिस प्रोडक्ट में बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट में अगर अवेलेबल होता है तो इसका सारा डिटेल्स आप चेक कर पाओगे। पर एक बार चेक करने के बाद ओटीपी जनरेट होगा, जब भी आप ओटीपी शेयर करोगे उसके बाद डैमेज या पार्ट मिसिंग या रॉन्ग आइटम डिलीवर होने का आप एक्सचेंज नहीं कर पाओगे, क्योंकि डिलीवरी रिसीव के टाइम आप बॉक्स ओपन करके फाइनली चेक करके ही रिसीव किए हो, तभी आप ओटीपी जनरेट किए हो और ओटीपी शेयर कर चुके हो डिलीवरी बॉय के साथ। फिर आपको यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने ओपन हो जाएगा फाइनल पेमेंट का पेज। तो पेमेंट ऑप्शन पे ऊपर आप देखोगे ten percent up to seven fifty rupees off on Axis credit card for non EMI transaction. यहाँ पे कुछ ऑफर आपको मिल जाएगा। व्यू ऑल ऑफर ऑप्शन पे क्लिक करके आप सारे ऑफर चेक कर पाओगे। नीचे आपको मिल जाएगा पेमेंट का सजेस्टेड कुछ ऑप्शन, जैसे आप flipkart pay later से पेमेंट कर पाओगे, क्रेडिट कार्ड से अपने पेमेंट कर पाओगे, आपको पेटीएम वॉलेट, पेटीएम यूपीआई या नीचे ऑल अदर ऑप्शन पे कोई भी यूपीआई आईडी से, कोई भी मोबाइल पेमेंट पोस्टपेड सर्विस से, मोबाइल पेमेंट वॉलेट से, credit card, debit card, ATM card से, नेट बैंकिंग से, ईएमआई इजी इंस्टॉलमेंट से, कैश ऑन डिलीवरी या गिफ्ट कार्ड से पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। लास्ट पे आपको मिल जाएगा फिर से आपके प्रोडक्ट का सारा प्राइस डिटेल्स। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ईएमआई के पेमेंट के बारे में। तो अगर आप flipkart pay later का ईएमआई चूज करते हो तो आपको यहाँ पे कितना पेमेंट करना पड़ रहा है और इसका मंथली ईएमआई कितने प्राइस से स्टार्ट होता है वो आप चेक कर पाओगे। नीचे सिलेक्ट ईएमआई प्लान ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो flipkart pay later का सारा ईएमआई प्लान आप चेक कर पाओगे। ड्यूरेशन कितने कितने में, इंटरेस्ट कितना है, आपका मंथली ईएमआई कितना लगेगा और फाइनल प्रोडक्ट का कॉस्ट कितना पड़ेगा वो आप चेक कर पाओगे। और यहाँ पे फाइनली प्रोसेसिंग फी आपको कितना लगता है। तो अगर flipkart का पे लेटर ऑप्शन से अगर आप ईएमआई से पे करना चाहते हो तो यहाँ से आप अपना पसंदीदा ईएमआई ऑप्शन चूज करके नीचे कंफर्म ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो और अपना पेमेंट कंप्लीट कर सकते हो। और अगर आप कोई भी क्रेडिट कार्ड ऑप्शन से पे करना चाहते हो तो क्रेडिट कार्ड ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लोगे। नीचे आपका यहाँ पे सारा डिटेल्स आप चेक कर पाओगे। और अगर आप किसी दूसरे बैंक के क्रेडिट कार्ड से या ईएमआई ऑप्शन से पे करना चाहते हो तो नीचे स्क्रॉल करके आके आप ईएमआई इजी इंस्टॉलमेंट इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लोगे और फिर दाहिने तरफ नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दोगे तो आपके सामने ओपन हो जाएगा सारे क्रेडिट कार्ड ईएमआई का ऑप्शन। तो सारे बैंक का क्रेडिट कार्ड का लिस्ट आप चेक कर पाओगे यहाँ से। तो जिस बैंक के क्रेडिट कार्ड से आप ईएमआई ऑप्शन लेना चाहते हो उसको आप सिलेक्ट कर लोगे। तो आपको दिखाने के लिए फॉर एन एग्जांपल मैं एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो उसमें कौन से मंथ के ड्यूरेशन में कितना परसेंट इंटरेस्ट है और मंथली मुझे कितना पे करना पड़ रहा है उसका सारा कैलकुलेशन आ जाएगा। तो मंथली पेएबल अमाउंट कितना मंथ ड्यूरेशन का मैं ईएमआई लेना चाहता हूँ और इसमें कितना इंटरेस्ट पड़ता है उसका सारा डिटेल्स में से जो मुझे पसंद हो उस ऑप्शन को मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे भी आप नीचे देखोगे आप प्रोसेसिंग फीस ऑफ वन परसेंट और rupees hundred whichever is higher would charge by your bank for each EMI order. तो जब भी आप ये प्रोसेस करोगे आपके टोटल प्रोडक्ट का अमाउंट का वन परसेंट या हंड्रेड रुपीज़ जो ज़्यादा हो वो आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ रहा है एज ए प्रोसेसिंग फ़ी, जो आपके प्रोडक्ट परचेस के टोटल अमाउंट को ईएमआई में कन्वर्ट के लिए चार्ज होता है। नीचे आप देख पाओगे प्रोडक्ट का सारा प्राइस डिटेल्स। तो यहाँ से अपना पसंदीदा ईएमआई ऑप्शन चूज करके दाहिने तरफ नीचे जब भी आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे, आपका अगर क्रेडिट कार्ड अगर डिटेल्स पहले ही flipkart एप्लीकेशन में सेव हो तो ऊपर आपका आ जाएगा क्रेडिट कार्ड का नंबर, आपको सीवीवी नंबर देके नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है तो आप पेमेंट कंप्लीट कर सकते हो। आप अगर फर्स्ट टाइम क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स ऐड करना चाहते हो तो add new Axis bank credit card option पे क्लिक कर दोगे या बाय डिफॉल्ट आपका क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे ऊपर आप दे दोगे अपने क्रेडिट कार्ड का 16 डिजिट का नंबर, नीचे आप दे दोगे वैलिड थ्रू या एक्सपायरी डेट, मंथ और ईयर और सीवीवी नंबर। नीचे ईएमआई इंफॉर्मेशन पे आप देख सकते हो आपका प्रोडक्ट प्राइस वैल्यू कितना है, तो वो रुपीज़ आपके क्रेडिट कार्ड में ब्लॉक हो जाएगा और ईएमआई में कन्वर्ट होने के लिए कितना टाइम लगेगा। टोटल वैल्यू का वन परसेंट या हंड्रेड रुपीज़ जो भी ज़्यादा होगा वो आपका प्रोसेसिंग फ़ी एक्स्ट्रा चार्जेस देना पड़ेगा। और जो भी प्लान आपने सिलेक्ट किया आपको मंथली कितना पे करना पड़ेगा और कितने ड्यूरेशन के लिए पे करना पड़ेगा इंक्लूडिंग ऑल द इंटरेस्ट, उसका अमाउंट आप देख पाओगे। तो अभी आपको नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है तो आपका पेमेंट हो जाएगा सक्सेसफुली कंप्लीट। पर ये ईएमआई में कन्वर्ट होने में जो टाइम जिस बैंक के ऊपर डिपेंड करता है, जितना यहाँ पे दिखा रहा है वो टाइम लगेगा, प्रोसेसिंग फ़ी एक्स्ट्रा लगेगा। पर आप यहाँ पे चेक कर पाओगे मंथली आपको कितना पे करना पड़ेगा, कितने ड्यूरेशन के लिए पे करना पड़ेगा। पर यहाँ पे सारे जो आप पेमेंट कर रहे हो हर मंथ में वो सारे इंटरेस्ट को इंक्लूड करके है, इसके ऊपर आपको अलग से इंटरेस्ट नहीं लगेगा। पर आपका जो क्रेडिट कार्ड का बिल आएगा, आप जो पे कर रहे हो उसके ऊपर अलग से अठारह परसेंट जी एस टी देना पड़ेगा, तो वो आप ध्यान रखिएगा। वो अलग सा जीएसटी आपके क्रेडिट कार्ड के बिल के ऊपर जीएसटी है, वो यहाँ इस प्रोडक्ट में इंटरेस्ट प्राइस नहीं है। इंटरेस्ट प्राइस ऑलरेडी इंक्लूड होके जितना आपको पे करना पड़ रहा है वो आप यहाँ पे शो करके देख सकते हो। पर आपको फाइनली जो क्रेडिट कार्ड का बिल पे करना पड़ रहा है वो ये फाइनल अमाउंट के ऊपर अलग से क्रेडिट कार्ड का बिल के लिए एटीन परसेंट जी एस टी अलग से लगेगा, तो ये सारा चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो अभी तक हमने डिस्कस किया यहाँ पे इंटरेस्ट दे के कैसे आप कोई भी बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज़ करके ईएमआई से कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हो या flipkart का पे लेटर से भी आप कैसे खरीद पाओगे। पर यहाँ पे अभी हम डिस्कस करेंगे No Cost EMI के बारे में। तो अभी हम लोग वापस आ चुके हैं flipkart के एप्लीकेशन के मेन इंटरफेस पे। तो कोई भी प्रोडक्ट खरीदते वक्त अगर नीचे No Cost EMI लिखा रहता है तो उस प्रोडक्ट में ही no cost EMI available होगा। ऐसे रैंडम कोई भी प्रोडक्ट में या सारे प्रोडक्ट में no cost EMI available नहीं होता है।
इससे बेहतर ऊपर सर्च बार में अगर आप No Cost EMI लिख के सर्च करोगे तो जो जो प्रोडक्ट में No Cost EMI है उसी प्रोडक्ट का लिस्ट आप यहाँ से सिलेक्ट कर पाओगे। तो फॉर एन एग्जांपल आप देख सकते हो ऊपर मैंने No Cost EMI लिख के सर्च किया तो इस रिलेटेड जो जो प्रोडक्ट है या कैटेगरी है वहाँ से मैं प्रोडक्ट सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो फॉर एन एग्जांपल मैं यहाँ से मोबाइल कैटेगरी फिर से चूज़ कर लेता हूँ। तो No Cost EMI mobile में जितने सारे मोबाइल का लिस्टिंग है जिसमें No Cost EMI applicable है वो उसका सारा लिस्ट यहाँ पे मुझे मिल जाएगा। ऊपर बहुत सारे फिल्टर यूज़ करके भी आप अपने प्रोडक्ट को स्पेसिफिकली चूज़ कर सकते हो। प्रोडक्ट का सारा डिटेल्स, प्राइस, एमआरपी, कितना percent discount, final price, delivery date, कितना आपको सेव हो रहा है, एक्सचेंज करोगे तो कितना सेव होगा, प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन, पिक्चर, नाम, सारा डिटेल्स आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। या ऊपर बहुत सारे फिल्टर से भी आप प्रोडक्ट को शॉर्ट कर पाओगे, फिल्टर कर पाओगे, कंपेयर कर पाओगे, प्राइस वाइज या प्रोडक्ट का स्पेसिफिकेशन वाइज भी आप चेक कर पाओगे। तो फॉर एन एग्जांपल मैं यहाँ से सैमसंग गैलेक्सी एफ ट्वेंटी टू इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ आपको सिर्फ दिखाने के लिए। तो यहाँ पे प्रोडक्ट का सारा डिटेल्स पिछले स्टेप की तरह जैसे मैंने आपके साथ डिटेल्स में डिस्कस किया वो आप चेक कर पाओगे, तो वो दोबारा मैं रिपीट नहीं करता हूँ। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आप आ जाओगे तो पिछले प्रोडक्ट में जैसे जहाँ पे ईएमआई का ऑप्शन था, यहाँ पे आप देखोगे No Cost EMI दिया हुआ है। तो इस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए आप अगर ईएमआई प्लान लेते हो तो आपको एक्स्ट्रा कोई इंटरेस्ट देना नहीं पड़ता है। यहाँ पर भी व्यू प्लान ऑप्शन पे आप जाओगे तो पिछले प्रोडक्ट में जैसे मैंने आपको दिखाया सारे बैंक का या क्रेडिट कार्ड डिटेल्स का, सारे बैंक का ईएमआई क्या क्या ऑफर है क्रेडिट कार्ड में वो आप चेक कर पाओगे। पर यहाँ पे आप देखोगे कोई भी बैंक का क्रेडिट कार्ड ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लोगे तो सेम तरीके से बाएं तरफ आप देख पाओगे मंथली इंस्टॉलमेंट जो आप पे करने वाले हो, ड्यूरेशन कौन से ड्यूरेशन में कितना इंस्टॉलमेंट है, कितना इंटरेस्ट है और टोटल कॉस्ट फाइनली आपको कितना पड़ता है, उसका सारा डिटेल्स आप चेक कर पाओगे। पर यहाँ पे आप देखोगे कुछ कुछ ईएमआई ऑप्शन पे जैसे थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ में नो कॉस्ट है, तो इस दो ऑप्शन को आप सिलेक्ट करोगे तभी आपको कोई एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देना नहीं पड़ेगा। बाकी अगर ज़्यादा ड्यूरेशन का होता है तो वहाँ पे इंटरेस्ट लगता है। तो ये हर अलग-अलग बैंक का या अलग-अलग क्रेडिट कार्ड के ऑफर का अलग-अलग होता है, वो आप डिटेल्स में चेक कर पाओगे। अगर आप सिर्फ No Cost EMI का ऑप्शन देखना चाहते हो तो ऊपर आप देखोगे show banks with only no cost EMI option, इस टॉगल बटन को आप ऑन कर दोगे तो आपको दिखाई देगा जिस जिस बैंक या क्रेडिट कार्ड ऑफर में सिर्फ No Cost EMI का प्लान है वो उसका ड्यूरेशन ही आपको दिखाएगा, उससे बाहर का प्लान आपको नहीं दिखाएगा। तो इस तरीके से आप फिल्टर कर सकते हो। अभी आप देखोगे यहाँ पर flipkart pay later ईएमआई का भी ऑप्शन है और नीचे आपको मिल जाएगा ऑल अदर बैंक का और क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शन। पर जब भी आप show bank with only no cost EMI option को ऑन करते हो आपको flipkart pay later EMI का ऑप्शन नहीं दिखाता है, क्योंकि flipkart pay later का No Cost EMI का ऑप्शन नहीं है। आप अगर सारे सिलेक्ट करने के बाद अपने कार्ट ऑप्शन पे भी जाते हो फाइनली पेमेंट के टाइम और यहाँ पे flipkart pay later का ऑप्शन सिलेक्ट करते हो No Cost EMI में सिलेक्ट ईएमआई प्लान ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो ऑप्शन तो है पेमेंट के लिए, पर यहाँ पे No Cost EMI आपको नहीं मिलेगा। तो Flipkart pay later ईएमआई में आपको फाइनली No Cost EMI का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो आप अदर्स कोई भी क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन चूज़ कर सकते हो या नीचे ईएमआई इजी इंस्टॉलमेंट इस ऑप्शन को आप चूज़ कर लोगे और नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे तो क्योंकि आप No Cost EMI वाला प्रोडक्ट चूज़ किए हो तो यहाँ पे जो सारे बैंक का या पेमेंट का क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स या ऑफर दिखाएगा सारे No Cost EMI का ऑप्शन है। तो यहाँ से आप कोई भी बैंक या क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा भी नीचे आप देखोगे फाइनली कुछ बैंक या क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दिखाएगा जो ईएमआई वाला है। यहाँ पे No Cost EMI का ऑप्शन ही नहीं है flipkart pay later के जैसा, तो वो लास्ट में आपको दिखाई देगा। बाकी सारे आप जो No Cost EMI के अंडर बैंक का लिस्ट देख पाओगे, यहाँ पे आपको ईएमआई विद इंटरेस्ट भी मिलेगा, पर यहाँ पे No Cost EMI का भी कुछ ऑप्शन इंक्लूडेड रहता है। तो आपको दिखाने के लिए फॉर एन एग्जाम्पल मैं एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन चूज कर लेता हूँ। तो Axis bank credit card option पे आप देखोगे ऊपर no cost EMI applicable on one product on your order, यहाँ पे आपको थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ में No Cost ईएमआई मिल जाता है, जहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कोई इंटरेस्ट पे नहीं करना पड़ेगा, इसलिए दाहिने तरफ का कलम ब्लैंक है। और छः मंथ से ज़्यादा ड्यूरेशन वाला जो ईएमआई प्लान है nine months, twelve month, eighteen months और ट्वेंटी फोर मंथ्स का, वहाँ पे दाहिने तरफ आप देखोगे यहाँ पे इंटरेस्ट लगेगा, इसलिए इंटरेस्ट मेंशन किया हुआ है। तो अगर आप No Cost ईएमआई पे लेना चाहते हो तो जो ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है उसी किन्हीं दो ऑप्शन से आप सिलेक्ट कर लोगे। यहाँ पर भी आपको No Cost ईएमआई पे भी एक प्रोसेसिंग फ़ी लगता है, टोटल अमाउंट का वन परसेंट या hundred rupees whichever is higher, पर ये भी अलग अलग बैंक या क्रेडिट कार्ड में चेंज होता रहता है, तो वो आपको ध्यान से चेक कर लेना है एक बार ऑर्डर प्लेस करने से पहले। तो नीचे आप देखोगे No Cost ईएमआई अगर आप चूज़ करते हो तो आपको इंटरेस्ट चार्ज बाय बैंक कितना पे करना पड़ता था वो No Cost EMI discount में पूरा वेव ऑफ हो जाता है, जो कि अगर आप No Cost ईएमआई से बाहर कोई प्लान लेते हो जहां पे आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है, वहां पे आप देखोगे इंटरेस्ट चार्ज बाय बैंक का अमाउंट है जो वेव ऑफ नहीं होता है, आपको पे करना पड़ता है। और अपना No Cost ईएमआई वाला प्लान आप चूज करके कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दोगे, फिर आप ऊपर दे दोगे आपका अगर credit card already Flipkart application में सेव है तो आपको सिर्फ अपना सीवीवी नंबर डालना है। अगर आप नई तरीके से अपना क्रेडिट कार्ड डिटेल्स डालना चाहते हो तो आपको अपना 16 डिजिट का क्रेडिट कार्ड का नंबर देना है, वैलिड थ्रू या एक्सपायर डेट आपको क्रेडिट कार्ड का मेंशन करना है, मंथ और ईयर, और अपना सीवीवी नंबर देना है। यहाँ पर भी ईएमआई इन्फॉर्मेशन में आप पेमेंट करने से पहले एक बार चेक कर लोगे, जो भी बैंक आप सिलेक्ट करते हो या ईएमआई ऑप्शन सिलेक्ट करते हो वहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी कितना है। जैसे एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड में टोटल अमाउंट का वन परसेंट या सौ रुपये जो भी ज़्यादा होगा। और यहाँ पे अगर इंटरेस्ट पे करके आप ईएमआई से लेते थे तो आपको कितना इंटरेस्ट लगता था, पर क्योंकि आपने No Cost EMI option choose किया है तो उसका आप देखोगे पूरा इंटरेस्ट वेव ऑफ हो गया है, आपको No Cost EMI का डिस्काउंट मिला है। आपका टोटल पेएबल अमाउंट यहाँ पे ब्लॉक हो जाएगा आपके क्रेडिट कार्ड में, और ये ईएमआई में कन्वर्ट होने में कितना दिन लगेगा, आपको मंथली कितना पे करना पड़ेगा, कितने ड्यूरेशन के लिए पे करना पड़ेगा, और जो आपका क्रेडिट कार्ड का बिल आएगा, बिल के ऊपर 18% जीएसटी वो अलग से क्रेडिट कार्ड के बिल पे होगा। ये जो अमाउंट आपको मंथली पे करना पड़ रहा है यहाँ पे शो हो रहा है, ये इंक्लूडिंग ऑल इंटरेस्ट है। पर यहाँ पे No Cost EMI है तो कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो कितना एग्जैक्ट अमाउंट पे करना पड़ रहा है उसका कैलकुलेशन आप देख सकते हो। तो फाइनली सारा डिटेल्स चेक करने के बाद आपको नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है, तो आपका पेमेंट हो जाएगा सक्सेसफुली कंप्लीट। पर ये ईएमआई में ट्रांसफ़र होने में थोड़ा टाइम लगेगा, वो बैंक या अलग अलग क्रेडिट कार्ड के कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है, और आपका ऑर्डर हो जाएगा सक्सेसफुली प्लेस्ड।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने देखा फॉर एन एग्जांपल flipkart का एप्लीकेशन यूज करके इस प्लेटफॉर्म से एक एग्जांपल तौर के से मोबाइल फोन खरीद के मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पे अगर आप ईएमआई से या No Cost EMI से या flipkart का पे लेटर का ईएमआई से पेमेंट करना चाहो तो तीन अलग-अलग प्रोसीड्योर में कैसे आप कर पाओगे। यहाँ पे अगर आप अपना पुराना फोन एक्सचेंज करना चाहते हो तो वो भी आप कैसे कर पाओगे और वहां पर भी आपको एक्सचेंज में क्या-क्या बेनिफिट और कितना तक प्राइस मिल जाता है, मैंने डिटेल्स में आपके साथ शेयर किया। पर यहाँ पे एक बात इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए, आप अगर No Cost EMI से कुछ खरीदते हो या इंटरेस्ट दे के बैंक का या क्रेडिट कार्ड का इंटरेस्ट दे के भी आप कोई भी चीज परचेस करते हो तो यहाँ पे मंथली जो आपको इंस्टॉलमेंट देना पड़ता है वहां पे प्रोडक्ट का प्राइस और इंटरेस्ट रेट इंक्लूड होता है। पर जब भी आपका क्रेडिट कार्ड का बिल आएगा तो वहां पे इसके ऊपर क्रेडिट कार्ड अलग से 18% जीएसटी एक्स्ट्रा चार्जेस करता है, वो क्रेडिट कार्ड के बिल के ऊपर है, उससे प्रोडक्ट का या प्लेटफॉर्म का कोई लेना देना नहीं है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ फायदा हुआ और टेक्नोलॉजी के बारे में आपको कुछ नया सीखने को मिला। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ऐसी वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर में भी फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज के लिए बस इतना ही, दोबारा मिलते हैं किसी नए वीडियो में जहां सीखेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में नया कुछ, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि flipkart या कोई भी ऐसे शॉपिंग प्लेटफॉर्म यूज करके अगर आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो तो ईएमआई से या No Cost EMI से पेमेंट करने का ये प्रोसीड्योर आपको कैसा लगा। इस रिलेटेड अगर आपको और भी टॉपिक्स में वीडियो का जानकारी हासिल करना है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हो, क्योंकि नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए है। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।